Hello friends, welcome back to Gopal Study Point. Friends, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gopal Study Point में पुनः स्वागत है। और फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस चैनल पर सभी सब्जेक्ट के SPEED TEST लेकर आ रहे हैं और डेली बेसिस पर वीडियो अपलोड हो रही है। आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप अभी तक चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से जल्दी चैनल से जुड़ जाइए, सो that आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। फ्रेंड्स, चैनल से जुड़ने के लिए subscribe के लाल बटन को प्रेस करना है और साथ के साथ एक बेल आइकन आएगा, उसको भी आपको प्रेस करना है, सो that आपका कोई वीडियो मिस ना हो और आप, आप अपनी जो तैयारी है उसको कंटिन्यू रख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम। ये हमारा CDP का SPEED TEST 1 है और फ्रेंड्स, इससे पहले हमने ईवीएस का और हिंदी के SPEED TEST को अपलोड किया है। आप हिंदी का और ईवीएस का SPEED TEST आप देख सकते हैं। उसका जो लिंक है आपको आई बटन पर मिल जाएगा और उसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। नंबर 1 क्वेश्चन है CDP सेक्शन का, ये एक SPEED TEST है और इसमें हमने 30 क्वेश्चंस को लिया है जो कि आपके सेम पैटर्न, जो कि एग्ज़ाम पैटर्न है, उसके अकॉर्डिंग लिया है। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी क्वेश्चनों को अटेम्प्ट कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना न भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 है, प्रेरणा का अंतिम लक्षण है लक्ष्य प्राप्ति के बाद बेचैनी का समाप्त हो जाना, बेचैनी समाप्त करने का साधन है। तो इसमें फ्रेंड्स दो चीज़ें दी गई हैं। सबसे पहला दिया गया है कि प्रेरणा का अंतिम लक्षण है। जो हमारा मोटिवेशन होता है उसका जो लास्ट प्रॉपर्टी होती है वो होता है टारगेट को ऑब्टेन करना, यानी कि किसी भी लक्ष्य प्राप्ति के लिए हमें मोटिवेशन, मोटिवेट होना पड़ता है। तो इसमें नेक्स्ट स्टेप में दिया गया है कि लक्ष्य प्राप्ति के बाद बेचैनी समाप्त हो जाना। तो लक्ष्य, जब भी हम किसी गोल को प्राप्त कर लेते हैं तो हमारा जो क्रियाशीलता है वो एंड हो जाती है। उसके बाद बेचैनी समाप्त करने का साधन है। तो ये हमें बताना है कि बेचैनी समाप्त करने का साधन क्या है। तो पहले इसमें दिया गया है उसके तनाव को दूर कर, किया जाना, यानी कि जो हमारे जो तनाव यानी कि टेंशन उत्पन्न हुआ है उसको दूर करना। सेकंड दिया गया है उसको बदल दिया जाए, तो ये भी बिल्कुल सही है। और थर्ड में दिया गया है उसको दबा दिया जाए, तो third option is not correct. तो पहले जो दो हमारे ऑप्शंस हैं, option number 1 and option number 2, ये दोनों हमारे मोस्ट सूटेबल आंसर हैं। तो इस तरह से इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर 4। एंड 4 में मतलब दिया है ऑप्शन नंबर 1 एंड 2 दोनों करेक्ट हैं।
अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशंसा एवं निंदा दो ऐसी प्रेरणाएं हैं जो बालक में वृद्धि करती है। जो प्रशंसा है और निंदा है दो ऐसी, ऐसे मोटिवेशन है जो बालक में वृद्धि करती है। किस चीज़ की? अनुशासन की, शरीर की, सामाजिक प्रेरक की या इन सभी की। तो फ्रेंड्स सेकंड ऑप्शन का जो राइट आंसर है वो है अनुशासन की, एक डिसिप्लिन जनरेट करती है प्रशंसा एवं निंदा। तो ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और फ्रेंड्स ये एक SPEED TEST है। इस SPEED TEST में आप थर्टी में से कितने क्वेश्चंस ऑब्टेन करते हैं उन सभी का जो स्कोर है, यानी कि आपका जो स्कोर है आप कमेंट बॉक्स में लिखना न भूलें। तो क्वेश्चन नंबर जो थ्री है, विकासवाद के समर्थक हैं डी के एवं बुश, गोल्टन, डार्विन या ये सभी। तो विकासवाद के समर्थक हैं, तो राइट आंसर है आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर जो थर्ड है, थर्ड का जो ऑप्शन है करेक्ट ऑप्शन है वो है फ्रेंड्स। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है आपका ऑप्शन नंबर फोर। और फोर में आपका जो दिया गया है, जैसा कि ऑप्शन नंबर वन में डीके एवं बुश, गाल्टन एवं डार्विन, ये सभी विकासवाद के समर्थक हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि अपनी, यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स में इस वीडियो को शेयर कीजिए, सो that ये वीडियो उन सभी दोस्तों के पास पहुंच जाए जिसको इसकी आवश्यकता है या जो दोस्त CTET की या किसी भी राज्य के टेट की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर फोर है, शब्द इमोशन का अर्थ है, यानी कि जो हमारा वर्ड इमोशन है उसका क्या मीनिंग है वो हमें बताना है। तो क्वेश्चन नंबर फोर में ऑप्शन दिए गए हैं, उत्तेजित करना, उथल पुथल पैदा करना, हलचल मचाना या ये सभी। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर है फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर फोर, और फोर में दिया गया है ये सभी, यानी कि इमोशन का जो अर्थ है वो है ये सभी। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फोर में इमोशन यानी कि उत्तेजित होने के कारण भी आती है, उथल पुथल पैदा होने के कारण भी, और हलचल मचाना यानी कि उसके कारण भी इमोशन जनरेट होती है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर है आपका option number four. Next question की ओर बढ़ते हैं। संवेग अभिप्रेरकों का भावात्मक पक्ष है, यह कथन है कि जो संवेग है वो अभिप्रेरकों का भावात्मक पक्ष है, यह किसका कथन है यह हमें बताना है। तो राइट आंसर है फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर वन यानी कि बर्नी का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। संवेग प्रकृति का हृदय है, यह कथन है। यह कथन किसका है कि संवेग जो है वो प्रकृति का यानी कि नेचर का हार्ट है, ये किसने कहा था? तो ये कहा था फ्रेंड्स आपका मैकडूगल जी ने, यानी कि ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है। Next question, physique and character पुस्तक के लेखक हैं। बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, फिजिक एंड कैरेक्टर के पुस्तक के लेखक। तो इस पुस्तक के लेखक हैं आपका, इसमें ऑप्शन दिया गया है क्रैचमर, क्रैचमर यानी कि option number two is the correct answer of this question, Kretschmer. Next question, संवेगहीन व्यक्ति को माना जाता है। जो संवेगहीन व्यक्ति होता है यानी कि जिसके अंदर संवेग की उपस्थिति नहीं होती है, तो ऐसे व्यक्ति को माना जाता है। तो क्या माना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है फ्रेंड्स पशु, यानी कि एक पशु के समान माना जाता है जिसमें संवेग नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकासवाद के समर्थक नहीं है। विकासवाद के समर्थक कौन से नहीं है? तो फ्रेंड्स इसके विषय में अभी हमने बताया था कि जो विकासवाद के समर्थक हैं वो कौन-कौन से थे, उसके विषय में मैंने अभी आपको कुछ देर पहले ही आपको बताया था। तो इसमें जो विकासवाद का समर्थक नहीं है वो है मिल्टन, जबकि गोल्टन, डीके एंड बुश और डार्विन ये सभी विकासवाद के समर्थक हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर क्या है? मिल्टन, जो कि विकासवाद के समर्थक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास का तात्पर्य है, जो हमारा डेवलपमेंट है उसका मीनिंग क्या है? तो उसका मीनिंग क्या है? क्वेश्चन नंबर टेन का मोस्ट सुटेबल आंसर है विकास वह प्रक्रिया है जिसमें बालक परिपक्वता की ओर बढ़ता है, यानी कि ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्ति के स्वाभाविक विकास को कहते हैं। जो व्यक्ति का जो स्वाभाविक विकास है उसको क्या कहा जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अभिवृद्धि यानी कि ग्रोथ, विकास या फिर परिवर्तन। तो 11 नंबर का क्वेश्चन का राइट आंसर है अभिवृद्धि, यानी कि उसकी ग्रोथ, यानी कि व्यक्ति का जो स्वाभाविक विकास होता है उसको हम क्या बोलते हैं? अभिवृद्धि या फिर ग्रोथ बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व नंबर का, बाल विकास को कितने भागों में बांटा गया है? जो हमारा चाइल्ड डेवलपमेंट है उसको कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है ये हमें बताना है। तो ये किया गया है फ्रेंड्स आपका चार भागों में। जी, ये सभी हम प्रीवियस वीडियोस में पढ़ चुके हैं। और फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सभी क्वेश्चंस अच्छे लग रहे होंगे और ये सभी क्वेश्चंस किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। और फ्रेंड्स अपनी बेहतर तैयारी के लिए यदि आप चैनल से अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं तो जल्दी से जल्दी चैनल से जुड़ जाइए, सो that आपको कोई भी वीडियो मिस ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अंतर्दर्शन विधि में क्या दोष है? तो अंतर्दर्शन विधि के विषय में मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड। फ्रेंड्स, अंतर्दर्शन जो विधि है वो एक ऐसा मीडियम है, यानी कि एक ऐसा माध्यम है जिसके, जिस माध्यम से व्यक्ति के चेतन मन का अध्ययन किया जाता है। और फ्रेंड्स, इसके तीन स्तर बताए गए हैं अंतर्दर्शन के, जिसमें एक होता है व्यक्ति अपने मन का अंतः निरीक्षण करता है, और दूसरा है उसका विश्लेषण करता है, और तीसरा है मानसिक प्रक्रिया में सुधार लाने का प्रयास करता है। तो इस तरह से अंतर्दर्शन विधि के विषय में हमें जानकारी रखनी है। लेकिन इसमें क्वेश्चन पूछा गया है फ्रेंड्स कि अंतर्दर्शन विधि में क्या दोष है, यानी कि उसका डीमेरिट क्या है। तो अंतर्दर्शन विधि का डीमेरिट है आपका कि मानसिक क्रियाओं के अस्पष्ट एवं परिवर्तनशील होने से स्वयं के अध्ययन में कठिनाई। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बहिर्दर्शन अथवा निरीक्षण विधि में क्या दोष है? तो जो हमारी बहिर्दर्शन विधि है या फिर निरीक्षण विधि जिसको बोलते हैं, उसमें क्या दोष है? तो वो दोष यानी कि डीमेरिट हमें बतानी है। तो डीमेरिट है हमारी निरीक्षण विधि की, वो है फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि पूर्व धारणाओं का प्रभाव और पक्षपात की संभावना। पूर्व धारणाओं का प्रभाव और पक्षपात की संभावना, ये एक निरीक्षण विधि का दोष है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अंतर्दृष्टि का सिद्धांत किस संप्रदाय को सिद्ध करता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अंतर्दृष्टि का सिद्धांत किस संप्रदाय को सिद्ध करता है? तो ये करता है आपका अव्ययवाद को, अव्ययवाद को, यानी कि ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुचियों, मूल प्रवृत्तियों एवं स्वाभाविक आयोगों का स्वस्थ विकास को स्वस्थ विकास हो सकता है, यानी कि रुचियों, मूल प्रवृत्तियों एवं स्वाभाविक आयोगों का स्वस्थ विकास हो सकता है। तो फ्रेंड्स इसमें चार ऑप्शंस है, करेक्ट आंसर हमें देना है। तो करेक्ट आंसर इसका है आपका ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि वातावरण जिसमें वह रहता है स्वस्थ होना चाहिए। यदि हमें रुचियों, मूल प्रवृत्तियों और स्वाभाविक आयोगों का स्वस्थ विकास करके रखना है तो उसके लिए चाहिए कि हमें एक वातावरण जिसमें हम रहते हैं वो हेल्दी होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। शिक्षा के क्षेत्र में मनोविज्ञान के बहुत ही महत्वपूर्ण परिवर्तन किए गए हैं, जो हैं वे कौन से परिवर्तन हैं जो किए गए हैं उन्हें हमें बताना है। तो 17 का जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है आपका ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि हमारा जो ऑप्शन वन है शिक्षण विधियों में सुधार करना, व्यक्तिगत विभिन्नताओं पर बल देना और पाठ्यक्रम में सुधार, पाठ्यक्रम सहयोगी क्रियाओं पर बल, बाल केंद्रित शिक्षा पर बल, ये सभी क्या है शिक्षा के क्षेत्र में मनोविज्ञान ने बहुत से महत्वपूर्ण परिवर्तन है किए गए परिवर्तन हैं। तो यानी कि ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, विद्यार्थी वह है जो गुरु को विद्या का धनी समझकर उनसे विद्या की याचना करता है। यह किसमें लिखा गया है, यानी कि यह किस चीज़ में लिखा गया है जिसमें विद्यार्थी के विषय में बताया गया है, स्टूडेंट के विषय में बताया गया है कि जो गुरु को विद्या का धनी समझकर उनसे विद्या की याचना करता है। तो ये कौन से वेद में यानी कि पुराण में या रामायण में लिखा गया है वो हमें बताना है। तो ये लिखा गया है फ्रेंड्स आपका शास्त्रों में, यानी कि ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्दर्शन की क्रिया में मानव की कौन सी भावनाएं काम करती है? तो जो अंतर्दर्शन की जो क्रिया है उसमें जो मानव है उसकी कौन सी भावना काम करती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। 19 नंबर का जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर है आपका अमूर्त, अमूर्त भावनाएं, यानी कि जो अमूर्त का मतलब होता है आभासी, जो हमारे जो वास्तविक न हो। तो अंतर्दर्शन की क्रिया में मानव की अमूर्त भावनाएं काम करती हैं। Option number third is the right answer. Next question की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। शिक्षा मनोविज्ञान की प्रचलित विधियां हैं। शिक्षा मनोविज्ञान की कौन-कौन सी प्रचलित विधियां हैं? तो इसमें दिया गया है फ्रेंड्स हमारा 20 नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें दिया गया है अंतर्दर्शन विधि, जिसके विषय में हम कुछ देर पहले ही पढ़ चुके हैं। बहिर्दर्शन विधि, तो ये दोनों विधियां क्या है, शिक्षा मनोविज्ञान की प्रचलित यानी कि फेमस विधियां हैं। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट है, वन और टू स्टेटमेंट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहिर्दर्शन में निरीक्षण किया जाता है। तो बहिर्दर्शन में निरीक्षण किसका किया जाता है वो हमें बताना है। तो ये जो बहिर्दर्शन में जो निरीक्षण किया जाता है वो किया जाता है फ्रेंड्स दूसरों का, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी कार्य या घटना के प्रति हमारी क्रियाओं प्रतिक्रियाओं का अपने ही अंतःकरण या मन में विश्लेषण करके किसी निष्पक्ष निर्णय, निर्णय तक, निर्णय पर पहुंचना ही कहलाता है। क्या कहलाता है? यदि हम किसी कार्य या घटना के प्रति हमारी क्रियाएं यानी कि एक्टिविटीज़ करते हैं तो अपने ही अंतःकरण या मन में विश्लेषण करके किसी निष्पक्ष निर्णय पर पहुंचना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है फ्रेंड्स आपका अंतर्दर्शन, अंतर्दर्शन। तो ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मन, बुद्धि, चित्त एवं अहंकार में से निर्णायक तत्व किसे माना जाता है? तो मन को या बुद्धि को या चित्त को या फिर अहंकार को, तो इनमें से निर्णायक तत्व किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है फ्रेंड्स आपका, आपका ऑप्शन नंबर टू की ओर जाता है आंसर, यानी कि बुद्धि को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्दर्शन विधि में गुण है, यानी कि इसका मेरिट बताना है, और इससे पहले इसका डिमेरिट बताया गया था, यहाँ पर इसका मेरिट बताना है। तो 24 का जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है आपका Option number third. Option number third यानी कि आपका नेक्स्ट स्लाइड में है, ये है फ्रेंड्स आपका प्रयोगशाला की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, ऐसे बालक जो सामान्य बालकों से शारीरिक, मानसिक अथवा संवेगात्मक दृष्टि से पर्याप्त भिन्न होते हैं उन्हें कहते हैं। तो उन्हें किस प्रकार के बालक कहते हैं जो सामान्य बालकों से शारीरिक, मानसिक अथवा संवेगात्मक दृष्टि से भिन्न होते हैं, यानी कि डिफरेंट होते हैं। तो 25 का राइट आंसर है फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर वन, उन्हें बोलते हैं विशिष्ट बालक। Next question, introduction of psychology नामक पुस्तक लिखी है, किसने लिखी है इंट्रोडक्शन ऑफ साइकोलॉजी नामक बुक? तो ये बुक लिखी है फ्रेंड्स आपका हिलगार्ड एवं एंड किशन ने, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट है, हिलगार्ड तथा एंड किशन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। व्यक्ति के स्वाभाविक विकास को कहते हैं, जो व्यक्ति का स्वाभाविक विकास है उसको क्या कहा जाता है? तो 27 नंबर का जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स आपका अभिवृद्धि। ये एक रिपीटेड क्वेश्चन है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट करता हूं फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इस वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप पर शेयर कीजिए, सो that उन दोस्तों को भी इस वीडियो से कुछ हेल्प मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कारक व्यक्ति की वृद्धि या विकास को प्रभावित करता है, यानी कि कौन सा ऐसा कारक है? तो 28 का जो राइट आंसर है वो है फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर फोर, जिसमें भोजन भी आता है, व्यायाम भी आता है और ग्रंथियों की क्रियाशीलता भी आती है। तो इस तरह से हमारा राइट आंसर है इसका option number four. Next question, मनोविश्लेषणात्मक उपागम के प्रतिपादक हैं। जो मनोविश्लेषणात्मक उपागम है, अप्रोच है, तो इसके प्रतिपादक कौन है? तो इसके प्रतिपादक हैं फ्रेंड्स, राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर टू फ्राइड, यानी कि option number two Freud correct है। Next question and the last question of this video, शैशवावस्था की आयु मानी जाती है। जो शैशवावस्था हमारा पीरियड है तो उसकी जो आयु ग्रुप है वो मानी जाती है, तो ये मानी जाती है फ्रेंड्स जन्म से दो वर्ष तक की आयु। तो जन्म से दो वर्ष तक की आयु शैशवावस्था की आयु मानी जाती है। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इस वीडियो में डिस्कस किया है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स आपने थर्टी में से कितना स्कोर ऑब्टेन किया है आप कमेंट बॉक्स में लिखना न भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट SPEED TEST में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो और उसी शुभकामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching this video.